प्रिये भक्तों आज हम आप सको माता लक्ष्मी की पावन अम्रित वानी सुनाने जाए जिसमें माता लक्ष्मी की अध्भुत महिमा और आलो की कथाओं का भी वर्णन रहेगा तो आएए माता के चरणार विंदों में ध्यान लगाकर पावन अम्रित वानी का श्रवन पान करते हैं तो प्रेम से बोलिए भक्तों लक्ष्मी माता की जै जै महा लक्ष्मी माता परमदया मेजन सुखदाता महिमा परमपार तुम्हारी कहते वेद पुरां जो करता गुनगान होता है कल्यान जो करता गुनगान होता है कल्यान प्रिये भक्तों माता महा लक्ष्मी ही संपुर्ण स्विष्टी को एश्वर्य और सुखदान करने वाली हैं समस्त देवता नाग गंधर्व सिध्ध और संत जन सदैविन के पावन चरणाविन्द का ध्यान किया करते हैं तो प्रेम से बोलिये भक्तों माता लक्ष्मी की जय दानव मानब और सिध्ध जन करते हैं निश दिन ओ बंदन मा सब पर करुणा करती हैं पाप साप संकट हरती हैं जो भी मां का ध्यान लगाएं वह मनवांचित थल को पाएं दुख दरीद्र दोश निट जाएं माता को जो सदा मनाएं माता की भक्ती से मिलता मुहमांगा वरदान जो करता गुनगान होता है कल्यान जो करता गुनगान होता है कल्यान प्रिये भक्तों माता लक्षमी समस्त सिद्धियों को प्रदान करने वाली परम कल्यान की साकार मुर्ती हैं ये अपने भक्तों के भै को दूर करने के लिए स्वेम चंडी स्वरूपा माता काली का और सिंग्र वाहिनी माता दुरगा हैं तो प्रेम से बोलिये भक्तों माता लक्षमी की जै दुर्गम काज बनाने वाली सिंग्वाहिनी दुरगा काली पाटन मुंबा अतंत कुमारी महिमा सारे जग से न्यारी रूप शारदा का जब धारा ते सुब धी जन जन को तारा दिब ज्यान जग में विस्तारा मिटा मोह माया भमसारा अगनित रूप बना करमाता रखती सब का ध्यान जो करता गुनगान होता है कल्यान जो करता गुनगान होता है कल्यान प्रिये भक्तों माता लक्षमी के अनंत स्वरूप हैं अलग अलग रूपों को धारण करके माता अपने भक्तों का हमेशा ध्यान रखती हैं जिस प्रकार से सूर्य चंद्रमा और नक्षत्र सहित समस्त तारा मंडल आकाश में इस्थित है उसी प्रकार ब्रह्मान्ड की समस्त शक्तियां माता लक्षमी में समाहित है तो प्रेम से बोलिये भक्तों माता लक्षमी की जै जड़ चेतन जग जीवन धारा परम प्रकाश घोर अन्हियारा सकल विश्व सम्पूर्ण चराचर सब मा की इक्षा पर निर्भर जब माता की इक्षा होती सीप वीच तब चम के मोती जल में थल में नील गगन में मा की छाया मंद पवन में हाथ जोडता मा के आगे विधि का स्वेम विधान जो करता गुनगान होता है कल्यान जो करता गुनगान होता है कल्यान प्रिये भक्तों माता लक्षमी के आगे विधाता श्री ब्रह्मा जी का समस्त नियम सदा सरवदा नत मस्तक रहता है संपुर्ण सृष्टी की समस्त गति वीधिया माता लक्षमी के निर्देशों पर ही कारी करती है पाताल से लेकर ब्रह्म लोप तक के समस्त वैभव माता लक्षमी के ही अधीन रहते हैं तो प्रेम से बोलिए भक्षों माता लक्षमी की जै दसु दिशा में मां का शासन सब लोगों पर है अनुशासन कणकण में माता की जोती चार ओर सदा जै गोती सूर्य देवति हुन लोक प्रकाशक मां लक्षमी के परम उपासक इंद्रशदा ही सेवा करते सुप वैभव से जोली भरते मां की भक्ती से होते हैं काल सभी आसान मां की भक्ती से होते हैं काल सभी आसान जो करता गुनगान होता है कल्यान जो करता गुनगान होता है कल्यान प्रिय भक्तों शास्त्रों के नुसार माता लक्षमी महर्शी घ्रीगू की उत्री मानी जाती हैं इनकी माता का नाम ख्याती और भाईयों का नाम दाता और विधाता था माता लक्षमी ने भगवान विश्णू के गुन और प्रभावों को सुनकर उनका वरण किया और सदा सरवदा वैकुंत लोक में उनके साथ रहने लगी तो प्रेम से बोलिये भक्तों माता लक्षमी की जये विश्णू धाम शुभ वास बना है मां का दीव्य निवास बना है हरी के वाम भाद में राजे स्वर्ण सिंगा सन मात भी राजे रूप मनोहर मंगल कारी रोग दोश जुख दारित हारी काम प्रोध मद मूह न सावन भक्ती विवेक विराज बढ़ावन मां की दीव्य आलो की कशोभा और न जग में आन मां की दीव्य आलो की कशोभा और न जग में आन जो करता गुनगान होता है कल्यान प्रिये भक्तों माता लक्षमी का दूसरा अवतार छीर सागर से माना जाता है जब देवता और देत्यों ने छीर सागर का मन्थन किया तम माता लक्षमी का अवतार हुआ ब्रह्म देव ने स्वेंबर नाम की एक प्रथा चलाई और माता लक्षमी ने पुनह भगवान विश्णू का वरण करके श्रिष्टी को भक्ती और वैभव से संपन कर दिया तो प्रेम से बोलिये भक्तों माता लक्षमी की जय चारोर परम सुख छाया देवो ने त्यो हार मनाया कमल पुष्प है मां का आसन मृदु सोभाब सदा शुभ पावन शीश मुपुट रतनों का सोहे रक वर्ण पट मन को मोहे गले पूले माला ती साजे पाव में पैजनी छन छन बाजे उपुमा दूजी और न कोई मा की छठा समान जो करता गुनगान होता है कल्यान जो करता गुनगान होता है कल्यान प्रिये भक्तों माता लक्षमी के दो प्रमुक्रूप बताये गए हैं भू देवी और श्री देवी माता भू देवी को प्रित्वी और श्री देवी को स्वर्ग लोग की स्वामिनी कहा जाता है माता भू देवी अन्य और स्वर्ण आदी की वर्षा करती हैं तथा माता श्री देवी सुख स्मृधी और पहचान को प्रदान करती हैं तो प्रेम से बोलिये भक्तों, माता लक्ष्मी की जै भूदेवी श्री देवी माता, बक्त जनों की भाग्य विधाता अश्ट रूप मा का अति प्यारा, सुर्णर मुमी का सदा सहारा अश्ट रूप जो मा का ध्याये, उस पर संकट कभी न छाये गर में सधा सुमत शुभ आये, सब जन का मन अति हर शाये माता सब का पालन करती सब मा की संतान जो करता गुनगान होता है कल्यान जो करता गुनगान होता है कल्यान प्रिये भक्तों, माता लक्षमी की पूजा और व्रत आदी का कुछ विशेश नियम है यदि कोई शुद्ध भाव से इन नियमों का श्रधा पुरवक पालन करता है तो उस पर माता लक्षमी हमेशा प्रशन रहती है प्रातह का लस्नान आदी करके गुलाबी अत्वा सपेद वस्त्र धारन करें और फिर ध्यान की अवस्था में बैठ जाए तो प्रेम से बोलिये भक्तों, माता लक्षमी की जै मां की मूरती मन में धारें भाव सहित शुब मंत्र उचारें मंत्र जाप में ऐसी शक्ती मिलती है पापों से अब मुक्ती दीव प्रभाव जानना है तो जापस भटिक माला से हो शुक्रवार दिन व्रत जो करता उससे घोर पाप भी दरता शुक्रवार व्रत से बढ़ता है मान और सम्मान जो करता दुनगान होता है कल्यान जो करता दुनगान होता है कल्यान प्रिये भक्तों जिस भी साधक को नियमित धन प्राप्ती की इक्षा हो उसे अपने घर में माता लक्षमी के उस स्वरूप की सापना करनी चाहिए जिसमें उनके हाथों से धन गिर रहा हो चित्र के सामने घी का दीप जलाएं और फिर चारो तरफ इत्र का प्रियोग करें धन की बचत के लिए माता को चांदी का सिक्का अरफित करना विशेश लावकारी सिद्ध होता है तो प्रेम से बोलिये भक्तों माता लक्षमी की जय मा लक्षमी का नाम जबे जो कष्टों से मूकती पाए वो कठी नाई पत में नाए मिले सफलता मन हरशाए मी संतान सूत सुख पाए चतुर दिशाओं में अश जाए मात लक्षमी का शुभ भूजन करें सुखी भक्तों का जीवन मा का नाम जबे जो निश दिन पाए पद निर्वान जो करता गुनगा होता है कल्यान प्रिये भक्तों मात लक्षमी की दया के बिना मनुष्य का जीवन बड़ा ही कठिन और संकटों से भरा होता है नाही कहीं मान सम्मान मिलता है और नाहीं मन की कोई या कांशा पूरी हो पाती है इसलिए अपने लोक और प्रलोक दोनों को सवारने के लिए माता लक्षमी के नाम का पावन आश्रे पकड़ लेना चाहिए तो प्रेम से बोलिये भक्तों लक्षमी माता की जै मन में मंदिर एक बना लो उसमें मां की जोती जला लो तनमन से मां के हो जाओ मां की भक्ती में खो जाओ सोई किसमत पुनह जगेगी भव से नई या पार लगेगी कभी सानंद सुनील सदाजी भक्ती भाओ करता है मां की मा लक्षमी भक्तों को करती चीर संपति प्रदान मा लक्षमी भक्तों को करती चीर संपति प्रदान जो करता गुनगान होता है कल्यान जो करता गुनगान होता है कल्यान ओ महा लक्षमी नमो नमः तो प्रेम से बोलिये भक्तों लक्षमी माता की जै भक्त जनों आप सब तो जानते ही हैं कि माता लक्षमी को धन की देवी कहा जाता है संपुरन ब्रह्मान को वैभवों और सुखों से संपन करने वाली माता लक्षमी ही हैं आईए आज हम आप सबको माता लक्षमी की पावन महिमा इस संगीत में गाथा के माध्यम से शरवन कराते हैं तो प्रेम से बोलिये भक्तों लक्षमी माता की जै है माता लक्षमी की महिमा तो सब से न्यारी है माता लक्षमी की महिमा तो सब से न्यारी माता के हात में है श्रिष्टी की शक्ति सारी है माता लक्षमी की महिमा तो सब से न्यारी है माता लक्षमी की महिमा तो सब से न्यारी भक्त जनों एक बार मुनी दुर्वासा ने देवराज इंद्र को एक फूलों का हार भेट किया था देवराज इंद्र ने अपने पद के एहंकार में वो हार मुनी की आँखों को बचा कर भेक दिया परंतु रिशी दुर्वासा ने उसे देख लिया और इंद्र को श्री अर्थात धन हीन होने का श्राप दे दिया अब आगे श्रवन कीजिये तो प्रेम से बोलिये भक्तों लक्षमी महरानी की जै दानव ने आक्रमन कर जब इंद्र को हराया तब इंद्र ने कही ना कोई उपाय पाया जाया सुरेश पर अब संकट बड़ा ही भारी है माता लक्षमी की महिमा तो सब से न्यारी है माता लक्षमी की महिमा तो सब से न्यारी भक्त जनो श्राप के प्रभाव से इंद्र की दशा भेखारियों जैसे हो गई और माता लक्षमी स्वर्ग से निकल कर समद्र में प्रविष्ट कर गई तीनों लोकों में कंगाली और भुकमरी छा गई जब देवराज इंद्र को कोई उचित उपाय न मिला तब इन्होंने समस्त देवताओं और सिद्ध मुनियों के साथ माता लक्षमी की प्रार्थना की अब आगे सुनिये तो प्रेम से बोलिये भक्तों लक्षमी माता की जब सारे देवता ने माता के गुण को गाया तब माता लक्षमी ने देवों का दुख मिटाया माता की शुब दया से सब हो गए सुखारी है माता लक्षमी की महिमा तो सब से न्यारी है माता लक्षमी की महिमा तो सब से न्यारी भाक्त जनों जब देवता और रिशी मनियों ने माता लक्षमी की प्रार्थना करके उनका अभिशेक किया तब देवराज इंद्र को मुनी दुर्वासा के शराप से मुक्ति मिल गई और तीनों लोक सम्रिधि शाली तथा सुख शान्ती से संपन्न हो गया देवराज इंद्र को स्वर्ग का वैभव पुनह प्राप्त हो गया और फिर उन्होंने देवस्तुति से किस प्रकार माता का धन्यवाद किया आईए शरवन करते हैं तो प्रेम से बोलिये भक्तों माता लक्षमी की जै मा लक्षमी की करुणा से स्वर्ग जब मिला है तब देव राज का मन भक्तों पुने खिला है बोले हैं इंद्र माता हो आप कष्ट हारी है माता लक्षमी की मही मातो सब से न्यारी है माता लक्षमी की मही मातो सब से न्यारी भक्त जनों देव राज इंद्र बड़े भाव के साथ माता लक्षमी की विनती करते हैं कि हे माता आप श्री पीट पर स्थित और देवताओं से पोजित हैं आपके हाथों में शंक चक्र कदा और कमल का पुष्ट अध्यन्त सुशोभित हो रहा है हे महा माया हे महा लक्षमी आपको बारं बार प्रणाम है तो प्रेम से बोलिये भक्तों लक्षमी माता की हे भगवती भवानी कष्टों को हरने वाली जो भी शरण में आया लोटा कभी न खाली जो भी शरण में आया लोटा कभी न खाली हे मात आप तो हो हरी की अतीव प्यारी हे मात आप तो हो हरी की अतीव प्यारी हे मात आप तो लक्षमी की मही मात तो सब से न्यारी हे मात आप तो लक्षमी की मही मात तो सब से न्यारी भक्त जनों देवराज इंद्र कहते हैं कि हे मात आप स्थूल सुक्षमी एवं महारोद्र रूपिनी हो आप ही इश्वर की महाशक्ती समस्त्र प्रकार के पाप ताप और श्रापों का संगार करने वाली हो यदि आपकी दया न होती तो हमें स्वर्ग पुना प्राप्त करना बड़ा ही दुरलब हो जाता हे माता आपके चरणों में करोणों बार प्रणाम है तो प्रेम से बोलिये भक्तों लक्षमी माता की जैए हे माता आप ही तो हो वै कुंत वासनी हो सब भेद जानती हो कणकण निवासनी हो हे माता आप ही तो हो अश्ट रूप धारी हे माता आप ही तो हो अश्ट रूप धारी हे माता लक्षमी की महिमा तो सब से न्यारी हे माता लक्षमी की महिमा तो सब से न्यारी भक्त जनों देवराज इंद्र हाथ जोड़कर स्तुति करते हैं कि हे माता आप आदी और अनन्त से परे समस्त रिधी और सिधियों की परम पावन स्थान वो आपके सिर पर स्वर्ण मुकुट गले में सुगंधित फूलों की माला एवं प्रत्यक अंगों के रत्नों का दिव्याभुशन सुशोबित हो रहा है हे माता आपके चर्णों में मेरा बार बार प्रणाम है तो प्रेम से बोलिये भक्तों लक्षमी माता की हे माता आप ही तो खोशार दाव काली भैको मिटाने वाली कल्यान करने वाली ममता लुटाती सब पे राजा हो या विखारी हे माता लग्षमी की मही मातो सब से न्यारी हे माता लग्षमी की मही मातो सब से न्यारी भक्त जनों देवराज इंद्र ने इस प्रकार बड़े भाव के साथ स्तुती करके माता महालक्षमी का आभार प्रकट किया माता लग्षमी की दया से ही यक्षपती कुवेर देवताओं के कोशा धक्ष बनकर पूजनिये हो गए जिस पर भी माता लग्षमी की दया हो जाती है उसका समस्त कारे निर्विग्न संपन्न हो जाता है तो प्रेम से बोलिये भक्तों लग्षमी माता की जै ब्रम्हा ने माता लक्ष्मी का ध्यान जब लगाया ब्रम्हा ने माता लक्ष्मी का ध्यान जब लगाया तब माता की दया से सब लोक है सजाया मा के चरण कमल का हर जीव है पुजारी है माता लक्ष्मी की मही मातो सब से न्यारी है माता लक्ष्मी की मही मातो सब से न्यारी भक्त जनों प्रम्हांड का ऐसा कोई भी स्थान नहीं जो माता महालक्ष्मी की दया से रहित हो जिस पर भी माता महालक्ष्मी की गृपा नहीं होती उसे कही भी मान सम्मान प्राप्त नहीं होता और उसे अपनी जीवन में अनेकों कश्टों को भोग करना पड़ता है इसलिए अपने जीवन को सवारने के लिए प्रतिक विप्ति को माता लक्ष्मी की भक्ती अवश्य करने चाहिए तो प्रेम से बोलिए भक्तों माता लक्ष्मी की जै आठों प्रहर सदा ही माता को जो मनाए आठों प्रहर सदा ही माता को जो मनाए वो ही जगत में बगतों सुख और शांती पाए होती निरोगी काया मिटती है सब विमारी है माता लक्ष्मी की मही मातो सब से न्यारी है माता लक्ष्मी की मही मातो सब से न्यारी भक्त जनों माता महा लक्ष्मी के पावन नाम का जो भी नित्य प्रती स्मरन करता है उसे कभी धन का भाव नहीं होता और दरिद्रता का दुख उसके आसपास भी नहीं भटकता जो भी माता के दिव्य स्त्रोत का पाट करके माता का चिंतन करता है उसका लोग और परलोग दोनों ही सवर जाता है तथा अंत में परमपद की प्राप्ती होती है तो प्रेम से बोलिये भक्तों लक्षमी माता की जैए मा लक्षमी की महिमा जो भाव से है गाता आलोक सानंद अंत में कैवल्य पद है पाता मा नोज बंति अंत में कैवल्य पद है पाता मा लक्षमी के गुण को गाते स्वयं पुरारी है माता लक्षमी की महिमा तो सब से न्यारी माता के हाथ में है श्रिष्टी की शति सारी है माता लक्षमी की महिमा तो सब से न्यारी है माता लक्षमी की महिमा तो सब से न्यारी ओम रुकमेडी नमः ओम महा लक्षमी नमः ओम भाग गिश्री नमः ओम आदी लक्षमी नमः भक्त जनों आज हम आप सबको माता लक्षमी की शुक्रवार व्रत कथा को सुनाने जा रहे है शुक्रवार का व्रत समर्ष्थ सुखों और समर्द्यूं को प्रदान करने वाला है तो आए कथा श्रवन करते है प्रेम से बोलिए भक्तों माता लक्ष्मी की जैड़ माता लक्ष्मी की हम पावन कथा सुनाते हैं इनकी करुणा से भक्तों के दुख मिट जाते हैं है तधा बड़े पावन सब सुनो लगा कर्मन होगा सुख में जीवन भक्त जनों माता लक्ष्मी की महिमा बड़ी अपार है जिस पर भी माता की दया द्रिष्टी हो जाती है उसका जीवन समस्त मंगल सुखों से भर जाता है और उसके जीवन की समस्त बाधा इस प्रकार समाप्त हो जाती है जैसे सूर्य के प्रकाश से अंधकार का विनाश हो जाता है तो प्रेम से बोलिए भक्तों माता लक्ष्मी की जै मा लक्ष्मी की महिमा भारी तीनों लोगों से है न्यारी जो जन मा का ध्यान लगाए वह मनवांचित फल को पाए मिट जाती है सब कठिनाई होती है चहु और बड़ाई शुक्रवार है मा को प्यारा इसे जानता है जगसारा शुक्रवार के व्रत की महिमा हम बतलाते हैं पावन कठा सुनाते हैं इनकी करुणा से भक्तों के उख मिट जाते हैं है गढ़ा बड़े पावन सब सुनों लगा कर्मन होगा सुख में जीवन भक्त जनों आईए आज हम आप सब को शुक्रवार के व्रत से माता लक्षमी की गृपा की एक छोटी सी परंतु अत्यंत मनोहर कथा सुनाने जा रहे हैं किसी शहर में लाखों लोग रहते थे परंतु सब अपने अपने कारियों में इस तरह व्यस्त थे कि किसी को किसी की भी परवा नहीं थी भजन, किर्टन, दया, भक्ती, भाव और परोकार जैसे सल्सकार एकदम से कम हो गए थे तो प्रेम से बोले भक्तों माता लक्ष्मी की जै जुआ आदी बढ़ गया शहर में, होई बुराई हर घर घर में रेस शराब डकैती चोरी, खूब बढ़ गई है बर जोरी रोज गुनाह शहर में होता, कहीं खुशी कहीं कोई रोता इस प्रकार आतंग मचा है, पर कुछ घर भी अभी बचा है अब आगे की बात सुनो, हम तुम्हें सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं इनकी करुणा से बक्तों के दुख मिट जाते हैं है कथा बड़े पावन, सब सुनो लगा कर्मन सब सुनो लगा कर्मन, होगा सुख मेर जीवन भक्त जनों, उस शहर में कुछ अच्छे लोग भी रहते थी जिन में ही एक थी शीला, जिसकी क्रिहस्ती पूरे शहर में मानी जाती थी जहां शीला बड़ी धार्मिक, प्रकिर्ती और संतोशी सभाव की थी वही उसका पती भी अध्यंत विवेकी और शुशील था तो प्रेन से बोली भक्तों, लक्षमी मैया के जैन कामों से जब फुर्सत पाती, तो शीला मा का गुण गाती सांसों की माला को गिन गिन, बजन की इरतन करती निश दिन अब आगे की सुनो कहानी, आवशक है बात बतानी शीला का पती बाहर जाकर, उल्जा बुरे संग को पाकर बुरे संग में अच्छे जन भी संभल न पाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं इनकी करुणा से भक्तों के उख मिट जाते हैं है दधा बड़े पावन, सब सुनो लगा कर्मन, होगा सुख में जीवन भक्त जनो, शीला का पती ऐसे लोगों का संकर बैठा, कि वह जल्द से जल्द करोड पती बनने के सपने देखने लगा और इस कारण जुआ, शराव और रेस की घलत आदतों ने उसे रास्ते पर भटकते भिखारी जैसा बना दिया तो प्रेम से बोली भक्तों, लक्षमी महरानी की जै जुआ आदी में अपना सारा, शीला के पती ने है हारा जब सब कुछ ही गवा दिया है, गर में धीमत भेद किया है शीला समझा करके हारी, सहन लगी है दुख बेचारी अब वह अपना और समय भी लगी बितानी भक्ती में ही इस कारण से मन में चिंता और नाते हैं, आवन कथा सुनाते हैं इनकी करुणा से भक्तों के रुख मिट जाते हैं है गधा बड़े पावन, सब सुनो लगा कर्मन, सब सुनो लगा कर्मन, होगा सुख में जीवन भक्त जनो एक दीन दोपहर के समय शीला के दरवाजे पर कुछ दस्तक देता हैं जब शीला दरवाजा खोलती है, तो एक मांजी को खड़ी पाती है शीला देखती है, उस मांजी के चहरे पर अलोक एक तेज निखर रहा है और उसकी आँखों से जैसे दया और मुंता की अमरित छलक रहे तो प्रेहन से बोलिये भक्तों लक्षमी माता की जैंद शीला का मन अतिहर शाया, भूल गए दुख आनंद छाया शीला उस मांजी को लेकर, आदर सहित गई है अंदर घर में और नहीं था कुछ भी, एक चादर बस फटी हुई थी मन में अपने कुछ सकुचा कर, बिछा दिया वह चादर लाकर भाओ देख कर मांजी की आँखें भर आते हैं, पावन कथा सुनाते हैं इनकी करुणा से भक्तों के दुख मिट जाते हैं है दधा बड़े पावन, सब सुनो लगा कर मन, होगा सुख में जीवन भक्त जनों, वह मांजी बोली, क्यों शीला, तुमने मुझे पहचाना नहीं मैं हर शुक्रवार को माता लक्ष्मी के मंदिर में, भजन किर्टन के समय उपस्तित रहती हूं मैंने कुछ दिनों से तुमको मंदिर में नहीं देखा, तो तुमसे मिलने चलिया है मांजी के प्रेम भरे वचनों को सुनकर, शीला बिलख बिलख कर रोने लगी तो प्रेम से बोलिये भक्तों, माता लक्ष्मी के जैन मांजी बोली सुख दुख माया, जैसे धूप और है छाया किस कारण से ना घब राओ, मुझको अपनी व्यता बताओ शीला ने इस वचन को सुनकर, बतलाया है सब कुछ सादर मांजी बोली धीरजधारो, चिन्ताओं को मन से तारो मां लक्ष्मी के भक्त कभी भी ना घब राते हैं, पावन कथा सुनाते हैं इनकी करुणा से भक्तों के उख मिट जाते हैं है कथा बड़े पावन, सब सुनो लगा कर्मन, होगा सुख में जीवन भक्त जनों, वह मांजी बोली हे शीला, तुम शुक्रुआर को माता लक्ष्मी का व्रत करो माता की दया से सब कुछ ठीक हो जाएगा शीला के पूछने पर मांजी ने उसे व्रत की सारी विधी बता दी और कहा, हे बेटी, माता लक्ष्मी का व्रत करने वाले समस्त सुख, यश और वैभग को प्राप्त करते हैं तो प्रेम से बोलिए लक्ष्मी माता की जै शीला मा को शीश जुका कर बैठ गई है आँख बंद कर प्रत संकल्प किया है जैसे चमतकार एक हुआ है तैसे आँख खोल करके देखा जब मांजी को ना पाया है तब शीला के मन बात समाई यह तो स्वयम थी लक्ष्मी माई सोच सोच के शीला के मन अतिहर शाते हैं पावन कथा सुनाते हैं इनकी करुणा से वक्तों के दुख मिट जाते हैं है तधा बड़े पावन सब सुनो लगा कर्मन होगा सुख में जीवन भक्त जनो अगले ही दिन शुक्रवार था सुबह स्नान करके स्वच कपड़े पहन कर शीला ने मांजी द्वारा बताई गई विधी से भाव पूर्वक वरत किया अंत में प्रसाद सब से पहले अपने पती को खिलाया प्रसाद खाते ही उसका सोबहाव पूरी तरह से बदलने लगा उस दिन उसने ना तो शीला को मारा और ना ही सताया शीला के मन में व्रत के लिए और भी शत्धा बढ़ गए तो प्रेम से बोलिए लक्षमी माता की जै शीला के मन आनंद छाया शुक्रवार का व्रत अतिभाया प्रत 21 किया है सादर मा लक्षमी के गुण को गाकर 21 भेवार उद्यापन किया लगाकर शीला नेमन साथ इस तेरियों को बुलवाया भाव सहित भोजन करवाया फिर मा लक्षमी की महिमा को सब मिल गाते हैं पावन कथा सुनाते हैं इनकी करुणा से भक्तों के उख मिट जाते हैं है तधा बड़े पावन सब सुनो लगा कर्मन सब सुनो लगा कर्मन होगा सुख में जीवन भक्त जनो शीला ने व्रत का उध्यापन करके जैसे ही माता लक्षमी की छवी को प्रणाम किया उसका पती पूरी तरह से पहले जैसा अच्छा आदमी बन गया और कड़ी मेहनत करके व्यवसाय करने लगा उसने जुए में हारे हुए सारे सामान को पुना प्राप्त कर लिया तो प्रेम से बोलिये भक्तों माता लक्षमी की जै मा लक्षमी की करुणा चाई घर में फिर खुश हाली आई प्रत प्रभाव को जिसने जाना उसने भी है मन में ठाना शुक्रवार व्रत जो करता है उस साथक से दुख डरता है साथ एक किस एक ज्यारा वार व्रत करता है जो शुक्रवार उसके जीवन में संकट के मेघ नचाते हैं पावन कथा सुडाते हैं इनकी करुणा से भक्तों के उक मिट जाते हैं है तथा बड़े पावन, सब सुनो लगा कर्मन, होगा सुख में जीवन भक्त जनों, शुक्रवार के व्रत का प्रारम और उद्यापन पूरे शाष्त्रिये विधान के अनुसार ही करना चाहिए आखरी शुक्रवार को प्रसाद के लिए खीर बनाए और साथ अथवा एक ज्यारा सौभाग के वती स्त्रियों अथवा कुवारी कन्याओं को प्रेम पूर्वक भोजन ग्रहन कराकर एक एक वैभव लक्षमी व्रत कथा पुस्तक को भीट गरान करें तो प्रेम से बोलिये भक्तों लक्षमी माता की जैन निर बल बल निर धन धन पाए भाग्य हीन किसमत चमकाए शुक्रवार व्रत का फल जैसा नहीं किसी भी व्रत का ऐसा मन की हर एक छाहो पूरी ना रह जाए एक अधूरी है सानंद शरण में मैया आलो के सर पर आचल चैया हम सब सादर तुमको माता शीश जुकाते हैं पावन कथा सुनाते हैं इनकी करुणां से भकतों के दुख मिट जाते हैं है कथा बड़ी पावन सब सुनो लगा करमन होगा सुख मैं जीवन है कथा बड़े पावन सब सुनो लगा कर्मन होगा सुख में जीवन